तो गाईज यार आप मेंसे काफी सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि भाई आपको ये बनी वारा बंडल कैसे मिला था यार तो यार इसके पीछे की स्टोरी बहुत ही सिंपल और बहुत ही इंटरस्टिंग है तो इस वीडियो में पूरी स्टोरी की बात करेंगे बस आपको वीडियो को पूरे एंट तक देखना है तब ये आपको वीडियो देखने में मज़ा भी आएगा यार तो ये बात है आज से लगबख धाई साल पहले की जब मैंने गेम खिलना लगबख स्टार्ट ही किया था उस वक्त मुझे इवेंट्स क्या होता है और लक रोयल क्या होता है टॉप अप क्या होता है इलाइट पास क्या होता है मतलब कुछ पता नहीं था बिल्कुल न्यू प्लियर था मैं और मेरे पास अपना फोन भी नहीं था मैं और मेरे भाई मिलके एक फोन में खेलता हmember जो अ मम्मी का था और वह फोन इतना जबरदसt था नवाई एक जीविह रम सिर्व नहीस में many रज़ी небyरे फोन फौन मेंट्लिक एक बाणी अवालशी नहीं उसकी मतलबना जैसे एक मिलके तो यार अब बात करते हैं इस बंडी बंडल के मारे में कि कैसे मुझे यह बंडी वाला बंडल मिला तो यार इसके पिछी की स्टोरी भी काफे इंट्रस्टिंग है उस स्टोरी को बताने से पहले आप उसे एक रिक्वेस्ट है अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो बहुत बंडल सैंगे बंडल तक मुझे मेरे भाइं कभी खोरी बंडल मिल गया लगार बैहीं बंडल में और है कि इसना पहनने के लिए ना हमको कॉस्ट्यूम पैक डाउनलोड करना पड़ता था अरे यार एक जी भी रहें वाले फोन में आप क्या ही कॉस्ट्यूम पैक डाउनलोड करेंगे तो मैं इसको पहनता नहीं था लेकिन उससे लगभग एक साल बात जब मेरे पास खुद का फोन आया तो उसमें मैंने कॉस्ट्यूम पैक डाउनलोड किया लेकिन फिर भी इस बंडल को मैं कम ही पहनता था क्योंकि यार उतना खास था नहीं यह बंडल लेकिन जब मैंने यह वाला बंडल पहनना श्टार कर दिया उसके बाद से यार जब भी मैं किसी वीडियो के थमनेल में बनी बंडल देखता था ना तो मैं उस वीडियो को जुरूर देखता था यार क्योंकि मुझे अंदर यंदर बहुँज़ादा खुशी होती अधि जब मैं बड़े-बड़े यूट्यूबर्स को इस बंडल को पेहन कर खेलते वह देखता था तो जब रैस्टार ने बंडल को प अगर हर बंदा लाइक करेगा तो लाइक एजली पूरा हो जाएगा अब मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए टाटा गुड़ बाए